चलो आज की breakfast recipe बनाना शुरू करते हैं बहुत ही simple and minimalistic recipe है ये लेंगे मूं की धुली हुई दाल और उसको खुब से अच्छे से पानी में wash कर लेंगे for 3 to 4 times इसके बाद इसको मैंने साफ पानी डाल कर soak करके रख दिया है I prefer soaking for 4 hours sometimes I soak it overnight as well अब डालेंगे इसको एक grinder में, grinder में डालेंगे साथ में 2 हरी मिर्ची और एक छोटा सा टुकडा अदरक का और एक fine paste ready हो गया है अब इसमें आड करेंगे grated carrot chopped onions इसमें आड करेंगे green capsicum भी मैंने डाला है बट वो shoot करना रहे गया है और थोड़े से tomatoes इसमें आड किये है इसमें में डालूंगी coriander leaves salt थोड़ा सा इसमें आड किया है turmeric powder और black pepper और इसके बाद इसमें डालेंगे chili flakes and 1 spoon sesame seeds का इसको बहुत अच्छे से mix करने से हमारा बेटर ready हो गया तवे को grease किया बेटर को गोल गुमाया गोल गोल फैलाया और ये हमारा round round chili रेटी हो गया है chili को अच्छे से फैला के flip कर दिया है हमने दोनों side से oil लगा के इसको अच्छे से golden crisp कर लिया है and enjoy